Hi guys welcome back to my video so आज की वीडियो के अंदर हम लोग करने जा रहे हैं सॉल्व Rubik's cube को। एंड मैं आपको दिखाऊंगा कि एक क्यूब को कैसे सॉल्व करते हैं। सो, आज हम लोग सीखने वाले हैं C F O P method so ये है beginner C F O P method जो मैं आपको सिखाऊंगा। एंड आज हम लोग Minecraft में खेलने वाले हैं। सो, ये मेरे पास एक गैन का क्यूब है। एंड अगर आपको पूरा रिव्यू चाहिए कि ये कैसा है सब कुछ तो मैं आपको अगर इस वीडियो के फाइव लाइक्स आते हैं सो मैं एक रिव्यू वाली वीडियो भी बनाऊंगा। एंड let's go start करते हैं। सबसे पहले मैं इसको रैंडमली स्क्रैबल कर देता हूँ, ठीक है? सो मैं बिगिनर मेथड की भी वीडियो बनाऊंगा। सो ये देखो, ये मैंने स्क्रैम्बल कर दिया पूरा की पूरा क्यूब। अभी जो है सिंपली सबसे पहले हम लोगों को बिगिनर मेथड की तरह एक क्रॉस बनाना है। सो Like um, ये हो गया। सो ये क्रॉस बन गया एक वाइट क्रॉस यहाँ पे कहीं भी क्रॉस बनाना है। Then हम लोगों को एक ऐसे पीस का देखना है। सो Like ये भी ये सही है, बस ये एज ट्विस्टेड है। सो, मुझे क्या करना है सिंपली अभी जो है मैं आपको एक एल्गोरिदम बताता हूँ। So R prime U two and R simple algorithm है। एंड then जो है हमको सिंपली इसको अलाइन करना है ये वाली जगह पे। And simply R U R prime करना है। एंड ये हमारा एज आ चुका है। Then जो है हम लोग ये वाला देखते हैं। ये वाला सिंपल है, सिर्फ ये यहाँ पे है। सो, मैं इसके लिए क्या करूँगा, मैं एक यहाँ पे आ गया, फिर क्या करूँगा, one down R prime then U prime two times then R. तो ये हमारा बन चुका है पेयर। एंड then जो है मैं सिंपली इसको इंसर्ट करने के लिए जो है ऐसे करके इंसर्ट कर दूंगा। तीसरा जो है हमारे पास आएगा वो आएगा ऐसे वाला। सो ये जो है अटैच्ड है, सो इनको जो है निकाल दूंगा सबसे पहले तो मैं, ठीक है। एंड then मैं क्या करूँगा, सिंपली मैं जो है इसको सेम चीज़ करके वही आ गया, ठीक है। Then जो है मैं अगला केस आपको बताता हूँ। ओके, सो अगला केस है कि हमारा जो है एज यहाँ पे है एंड हमारा कॉर्नर जो है ऊपर को फेस कर रहा है वाइट। तो अभी इस केस के लिए हमको क्या करना है, सिंपली you prime करना है, you prime two times, ताकि एज जो है यहाँ पे आ जाए। एंड जो है पीछे एक अनसॉल्व कॉर्नर रखना है। Then जो है सिंपली हमको क्या करना है, आर प्राइम then as को वापस ले, कॉर्नर को वापस ले आएंगे। सो ये अटैच हो गए हैं। एंड then जो है मैं सिंपली इसको बाहर निकाल दूँगा। एंड then जो है मैं सिंपली इसको इंसर्ट कर दूँगा। एंड ये वाला केस जो है इसके अंदर जो है सिंपली हमारे ये ऐसे आए हैं। एंड कई बार जो है ये ऐसे भी हो सकते हैं कि ये एक यहाँ एक यहाँ। तो मैं इसके लिए क्या करूँगा, सिंपली जो है आ, मैं एक अनसॉल्व कॉर्नर पीछे रहूँगा एंड then मैं simply R prime then U prime R and वापस आ गए। सो यहाँ पे ये कॉर्नर यहाँ पे रखूँगा एंड then जो है सिंपली हमारी सेकंड लेयर सॉल्व होगी। ये होते हैं एफ टू एल। अभी जो है हम लोग आ जाते हैं अगली लास्ट लेयर पे, जो कि है O L L and P L L. So इसको सॉल्व करने के लिए इजी होता है ये। सिंपली जो है हमको Like beginner method में जैसे हम लोग करते हैं, सो, मैं जो है जल्दी उसकी भी वीडियो बनाऊंगा। सो beginner method के लिए सिंपली जो है F R U R prime U prime and F prime. So ये आ चुका है। अभी मैं सेम चीज़ जो है इसको ऐसे करके रखूँगा एंड then जो है इसको दो बार रिपीट कर दूंगा एंड हमारा प्लस बन चुका है। अभी जो है हमको कोई इस ऐसी एक फ़िश के लिए देखना है। सो ये एक फ़िश बन रही है यहाँ पे एंड then जो है हमको अगर जो है यहाँ पे ये वाला हमको देखना है कि ये हमारी तरफ को देख रहा है एंड then जो है सिंपली क्या करना है R U R prime U R U two U prime two times. So हमारे जो है ये पूरी ऊपर की लेयर सॉल्व हो जाएगी। सो, आपका अगला केस आ सकता है कुछ ऐसा कि आपको जो है ये मिले। सो, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग केस है। हमको जो है कहीं से भी इसको पकड़ना है एंड then जो है हमको सिंपली वही सेम चीज़ करनी है। सो Like ये फ़िश बन गई है। अभी हम लोग जो है ऐसे एल वाला कर सकते हैं कि Like लेफ़्ट वाला। सो Like एंड then जो है ये हमारी पूरी बन चुकी है। एंड then जो है अभी अगला केस जो है वो है इस केस के अंदर जो है हमको ऐसा मिल जाता है कुछ Like ये सॉल्व है एंड ये अनसॉल्व है, ये दो कॉर्नर्स। सो हमको जो है सिंपली ऐसे पकड़ना है इसको एंड then जो है हमको सेम चीज़ फिर से रिपीट करनी है एंड then जो है उसके बाद मैं तो सिंपली जो है इसको रोटेट कर देता हूँ, इधर की तरफ को पकड़ लेता हूँ अपोजिट तरफ से। सो then जो है ये हमारा ऐसे आ जाएगा एंड then जो है हम लोग सिंपली इसको पूरे को सॉल्व कर देते हैं। अभी जो है हम लोग आते हैं last layer P L L पे। सो इसके अंदर जो है सिंपली हमको किसी भी हेडलाइट्स के लिए देखना है। Like मुझे यहाँ पे ये दो मिली हैं। सो हम लोग एज नहीं ध्यान देंगे, हम लोग सिर्फ ये दो कॉर्नर्स का देंगे एंड जो है ये इनका अब अभी जो है हमको सिंपली ऐसे पकड़ना है इसको कि ये सॉल्व कॉर्नर्स इधर को हो एंड then हमको ये एल्गोरिदम परफॉर्म करना है R U R prime U prime R prime F R two U prime R prime then यू प्राइम एक सेकंड एंड then ऐसे करके सिंपली हमारा जो है हो गया ये पूरा सॉल्व। अभी जो है हम लोगों को कई बार जो है हेडलाइट्स नहीं भी मिलती हैं एंड then जो है कई बार हमें कुछ ऐसा भी मिल जाता है। सो Like इसके अंदर जो है ये कॉर्नर्स ट्विस्टेड होते हैं। सो, इसके लिए जो है हमको सिंपली क्या करना है, कई लोग जो है वापस से ऐसा मेथड यूज़ करते हैं कि वो वापस से ये प्लस पे चले जाएं, लेकिन मैं आपको क्या प्रेफर प्रेफर करूँगा कि जो है सिंपली यही सेम चीज़ जो है वापस से करें, ठीक है। एंड then जो है आपको सिंपली ये हेडलाइट मिल जाएगी। एंड then जो है हम लोग यही चीज़ फिर से कर देंगे एंड हम लोग आ जाएंगे लास्ट लेयर पे। अभी जो है लास्ट लेयर में क्या होता है, ये वाले जो है आ, ये एज पीसेस हमारे सॉल्व नहीं है। सो हमको जो है सिंपली कहीं से भी पकड़ना है। Like अभी जो है कुछ भी नहीं है, सिंपली यही है। सो मैं जो है सिंपली क्या करूँगा, R two U R U R prime U prime R prime U prime R prime U R prime. So इससे क्या होगा, हमें जो है ये एक ये लाइन मिल जाएगी सॉल्व एंड बाकी के तीन कॉर्नर्स नहीं होंगे। एंड then जो है हमको क्या करना है, सिंपली ये लाइन को पीछे रखना है एंड जो है इसको ऐसे पकड़ना है एंड then जो है हमको सेम चीज़ करनी है फिर से। एंड कॉन्ग्रेचुलेशन गाइस, आपने जो है आपका क्यूब सॉल्व कर दिया है। एंड हम लोग सिंपली ऐसे पैटर्न्स बना सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। एंड अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को Like कर देना, शेयर कर देना एंड मेरे चैनल को Subscribe कर देना। Thanks so much for watching guys, bye.